इस वीडियो में हम लोग भारत के भुगोल से समंदित समान्य परिचा की बात करेंगे और यह वीडियो हमने बनाया है मिलली कि आप अपने आपको जज करें आप अपने आपको टेस्ट करें कि आपकी तयारी कितनी है और कितनी आपको और तयारी करनी है इस वीडियो में हमने अब तक एक्जाम्स में जितने भी questions पूछे गए हैं भारत के समन ये परिचा से समन देते उन सभी प्रशनों को हमने सामिल किया है और साथ ही जो बहुत ही महत्वपूर्ण important facts हैं उन सभी को हमने सामिल किया है हमें पुरा विश्वास है कि अगर ये वीडियो आप अंत तक देखते हैं तो आप उन सभी सवालों के जवाब देने में सक्चम हो जाएंगे जो किसी भी एक्जाम में पूछे जाते हैं या अब तक पूछे गए हैं इस समानने परिचा में हम लोग मिलनी भारत के छेतरपल से समंधित भारत के अच्छांसिय विस्तार से समंधित भारत और करकरेखा से समंधित मानक समय से समंधित दुरस्थ विंदू मतलब भारत के दुरस्थ विंदू क्या क्या है नौर्थ साउथ इस्ट वेस्ट सिमाव लोग भारत का समन्न परिचा जान रहे हैं अगर आप एक UPSS Parent है या पिर State PCS के तयारी कर रहे हैं या किसी भी एक्जाम के तयारी कर रहे हैं तो भारत के बारे में इतनी जनकारी तो आपको होनी ही चाहिए आप भारत के नागरिक हैं फिर भी आपको ये सारी चुझे जाननी जाहिए अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आएनग वीडियो सुरू करते हैं तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है निमने लिखित कत्नों में से कौन से भारत के बारे में सही हैं फर्स्ट स्टेट्मेंट इस भारत बिशव का पांचमा बड़ा देश है सेकेंड इस भारत में संपूर्ण मानो जाती का लगभग 17% जनसंख्या है थर्ड भारत बिस्व के कुल छेत्रफल का लगबग 2.4 परतिशत भाग अधिकरित किये हुए है फोर्थ संपूर्ण भारत उस्न कटिबंद में इस्तित है हम आपसे request करेंगे कि answer आप अपने मन में रखें आप जरूर attempt करें इसे क्योंकि जब मैं answer बता दूँगा तो आपको सवाल easy लगेगा बट उससे पहले आप attempt करेंगे तो आपके लिए बहुत फायदे मन्द होगा so first statement गलत है क्योंकि भारत बिस्व में बिस्व का पांचवा बड़ा देश नहीं है बल्कि स्था आपमा बड़ा देश है और आपको पता होना चाहिए कि इससे पहले जो देश हैं जो भारत से 6 बड़े देश हैं वो हैं रूस, कनाडा, चीन, अमेरिका, ब्राजील और आस्ट्रेलिया और अगर second statement के बात करें तो second statement बिलकुल सही है क्योंकि यह 2011 की जनगन्ना के अनुसार भारत का जनसंख्या जो है वो 17.5 परतिसत है संपूर्ण बिस्व का third statement भी सही है and fourth statement सही नहीं है fourth statement सही इसलिए नहीं है क्योंकि हम भारत के विश्तार की बात करें तो यह भारत मिलनी उत्री गुलार्थ में इस्तित है और इसका जो अग्छांस्य विश्तार है वो 8 degree 4 मिनट उत्र से लेकर के 37 degree 6 मिनट उत्र तक है और उस निकटी बंदिये छेत्र जो होता है उस निकटी बंदिये छेत्र मिलनी साड़े तेस डिगरी उतरी अच्छांस से लेकर साड़े तेस डिगरी दक्षनी अच्छांस के मध्य को हम लोग उस निकटी बंदिये छेत्र कहते हैं इसका अंसर हो जाएगा only two and three इसका अंसर है only two and three आप explanation देख सकते हैं क्योंकि जो भी चीज़े हमने बोल दी अगर आपको ध्यान न रहे तो आप ये वीडियो पाउस करके ये चीज़े note भी कर सकते हैं next is करक रेखा के सम्मंध में निमनलिखित में कौन से कतन सत्य हैं first statement is यह भारत के साथ राज्यों से होकर गुजरती है second statement is यह भारत के उत्तरपूर्व के दो राज्यों त्रिपूरा और मिजोरिम से होकर गुजरती है so first statement is wrong क्योंकि करक रेखा जो है वह साथ नहीं बलकि आठ राज्यों से होकर गुजरती है और वह राज्य भी आपको याद रखने चाहिए हमने पस्चिम से पूरब की और आपको ये राज्यों बताएं ये करम भी आपको ध्यान होना चाहिए और second statement सही है क्योंकि North East के सिर्फ दो ही राज्य त्रिपूरा और मिजोरिम से ये गुजरता है next question is गुजरत के सबसे पश्चिम गाउं और अरुनाचल परदेश के सबसे पूर्वी छोर पर इस्तित वालॉंग के समय में कितने घंटे का अंतराल होगा बहुत ही अच्छा सवाल है इससे आपको बहुत सारी चीज़े किलियर होंगी जैसे कि अगर हम समय की गंड़ना की बात करें तो हम समय की गंड़ना कैसे करते हैं देशांतरिय विश्तार में तो इसका अंसर होगा बी दो घंटे क्योंकि अगर हम भारत के देशांतरिय विश्तार की बात करें तो वह 68 डिगरी 10 मिनट से लेकर 97 डिगरी के आसपास है आपको मिनट याद नहीं रखने आपको बस एप्रोक्स याद रखना है कि 68 डिगरी से लेकर 97 डिगरी तक है और यह जो गैप है यह लगबग 29 डिगरी का है और आपको पता होगा कि एक देशांतर ये एक देशांतर को हम लोग 4 मिनट से कल्कुलेट करते हैं तो अगर यह गैप लगबग 30 मिनट का है तो 30 इंटो 4 एप्रोक्स 120 मिनट हो जाते हैं इसलिए 120 मिनट 2 गंटे के बराबर होगा और भी जो important बाते हैं अगर हम बात कर रहे हैं नौर्थ और नौर्थ साउथ इस्ट वेस्ट की तो हमें यह भी गयात होना चाहिए कि भारत का जो बिल्कुल नौर्थ है और जो शाउथ है उसके बीच का जो डिस्टेंस है वो 3214 किलोमेटर है आपको भारत का संपूर्ण चेतरफल भी ध्यान रखना चाहिए ज रेट पोजिशन पे भी आपको ध्यान रखना चाहिए कि अर्जेंटीना है और एक और इंट्रेस्टिंग बात है कि ब्राजील जो है वो 5th पोजिशन पे है सभी में चाहिए आप जनसंक्या की बात करें या छेतरफल की दृष्टी से बात करें ब्राजिल 5th पोजिशन पे भाबाद नैनी हो सकता है या आप सबको पता हो फिर भी हमें यह द्यान रखना चाहिए कि जो IST है वो साढ़े 42 डिगरी पे है 42 डिगरी 30 मिनट पे है और यह Greenwich माध्य समय यानि कि GMT जो है GMT से 5 गंटा 30 मिनट आगे है और अगर हम बात करें कि भारतिये मानक समय IST भारत के क इतने राज्यों से वोकर गुजरता है जो कि बहुत ही महत्वपून सवाल बनता है तो यह 5 राज्यों से वोकर गुजरता है हो सकता है किसी एक्जाम में आप से राज्य भी पूछ लें तो वो राज्य है UP, MP, 36 गर्ड, ओडिशा और आंधर प्रदेश 5th question is भारत का दक्षिंतम बिंदू इंदरा पॉइंट है भारत का सबसे पुर्वी राज अरुनाचल प्रदेश तथा सबसे पस्चमी राज गुजराथ है थर्ड स्टेट्मेंट इस भारत का सबसे उतरी बिंदू इंदरा कॉल है इसमें सभी स्टेट्मेंट सत्य हैं अगर हम दक्षिंतम बिंदू की बाद करें तो इंदरा पॉइंट है और यह बड़ा निकोबार में इस्तित है यह जितने भी स्टेट्मेंट है यह किसी न किसी एक्जाम में पूछे गये हैं as it is हमने यहाँ पर option हटा करके इसे इसके सभी अंसर सत्य हैं दक्षिंतम पॉइंट हमने आपको बताया ग्रेट निकोबार में है अथ्वा बड़ा निकोबार वो से कहते हैं उत्री बिंदू उत्री बिंदू आपको ध्यान रखने चाहिए उत्री बिंदू जो है इंद्रा कॉल वह सियाचिन ग्लेशियर के पुर्वी बिंदू अरुनाचल प्रदेश में इस्तित है और पश्चमि बिंदू जिसे गौर माता अथ्वा गुहार भी कहते हैं वह गुजरात में इस्तित है और हमने पूरब से पश्चम का आपको डिस्टेंस भी बताया इंडिया का जो 2930 किलोमेटर है Sixth question is निमनलिखित कत्नों में से कौन से सही हैं First statement is पश्चममंगाल भुडान तथा नेपाल के सिमाओं से लगा हुआ है Second is मिजोरम बांगलादेश तथा मियानमार के सिमाओं से लगा हुआ है Third is, भारत और पाकिस्तान के मध्य, अंतरस्टिय सिमा का निर्धारन मैख मोहन रेखा द्वारा किया जाता है। so first and second statement सही है third statement सही नहीं है क्योंकि भारत और पाकिस्तान के बीच मैक मोहन रेखा नहीं बलकि रेट क्लिफ रेखा है मैक मोहन भारत और चाइना के बीच का है first और second statement दोनों सही है अगर आपके पास अभी map हो तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा क्योंकि examination hall में आपको map नहीं मिलेगा you have to imagine तो अगर आप अभी चाहें तो वीडियो पास करके आप map लें आप map को देखें कि भाज़ब मंगाल भुटान दथा नेपाल के सिमाओं से जुड़ा है कि नहीं है मिजोरम बंगलादेश और मियामार के सिमा से जुड़ा है कि नहीं है एक और इंट्रेस्टिंग बाद में आपको बता दूँ कि भारत के कुल 17 राज्य ऐसे हैं जो पडोसी देश के सिमाओं से जुड़े हुए हैं ये सवाल डिरेक्ली एक्जाम में पूछा जाता है कि कितने ऐसे राज्य हैं भारत के जो पडोसी देशों से जुड़े हुए हैं सो हमने आपको बताया कि रेटकलिफ रेखा भारत और पकिस्तान के मध्धे का है दुरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान के मध्धे का है मैक मोहन रेखा भारत और चीन के मध्धे का है ये सारे स्टेट्मेंट भी एक्जाम में डिरेक्टी पूछे जाते हैं सेवन्थ क्वेशन इस निमनलेखित में से किसी राज्य की सिमा बंगला देश से नहीं मिलती है ए मिघाले, बी, सौरी इसमें सारे ओप्संस ए ए लिखे गए हैं इसमें हैं मिघाले, तृपुरा, मनिपूर और मिजोरम ऐसा टैपिंग के दोरान प्रोब्लम हो जाती है सो प्लीज अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो आप कमेंट सेक्षन में बताएं कि हमारा परियास कैसा है क्योंकि ये इतना इजी वर्क नहीं है हम लोगों को काफी अच्छा लगता है कि हम लोगों से अपना नॉलेज शेयर करें अगर हम बात करें मनिपूर से समन्दित तो बांगला देश की अंतरस्टीय सीमा जो है वह पांच राजियों से लगती है जो आपने आपको बताया भी वह पांच राजिय है पस्चमंगाल, असम, मेगाले, तिरपूरा और मिजोरम और एक और इंट्रेस्टिंग बात यह है कि बांगला देश ऐसा कंट्री है जिससे सबसे अधिक सीमा भारत से जुड़ी हुई है वह लगबग 4,096 किलोमेटर सीमा भारत के साथ सेयर करता है जो कि मैक्समम है किसी भी उसके पडोसी देश का और अगर हम मिनिममम बात करें तो मिनममम अफगानिस्तान का है निमनलिखित में से किस राजी की सिमा भुटान राष्ट के साथ नहीं मिलती है सुदा सो इसके options हैं सिक्किम, मिघाले, अरुनाचल परदेश और पश्चिमंगाल हम आपको बोल रहे हैं बार-बार कि आप map प्लीज अपने mind में लाएं अगर आपके पास अभी map है तो map देखें नहीं तो आप google पर साच करके map देखें इससे बहुत फायदा होगा ये चीजे long time आपके memory में रहेंगी 8th का answer है मिघाले मिघाले जो है वो मिल्ली भुटान के साथ नहीं लगता है अगर हम भुटान की बात करें तो भुटान के साथ भारत लगभग 700 km सीमा सेयर करता है ऐसे exact आप ध्यान रहें तो 699 km है और मिल्ली सिक्किम असम पश्चमंगल और अरुनाचल परदेश हैं जो की भुटान से सटे हुए हैं ये भी direct exam में पूछा जाता है कि भुटान से कितने अस्टेट भारत के लगते हैं तो 4 अस्टेट हैं सिक्किम असम पश्चमंगल और अरुनाचल परदेश नाइन्थ क्वेस्चन इस कौन से भारती है राज्य की अधिक्तम सिमा म्यानमार से असपर्ष करती हैं अप्शन है मनिपूर, B. अरुनाचल परदेश, C. मिजोरम, D. नागालेंड इसका अंसर है D. नागालेंड अगर हम म्यानमार की बात करें तो म्यानमार के साथ भारत 1643 किलोमेटर अपना बॉर्डर से एर करता है और इसमें मिली 4 राज्ये हैं जो की म्यानमार से सटे हैं म्यानमार की बार्डर से सटे हैं वो हैं अरुनाचल परदेश जो की सब से उपर है नागालेंड, मिजोरम और मनिपूर जिसमें नागालेंड मैक्समम बार्डर से एर करता है म्यानमार के साथ हमारा नेक्स्ट क्वेशन है भारत के निमनलखित राज्यों के समूह में से कौन सा समूह पकिस्तान से सीमा बनाता है बहुत ही महतोपूर्ण सवाल है और पकिस्तान के साथ आए दिन कुछ न कुछ करेंट में हमें बाते जानने को मिलती रहती हैं यह चीज़े आपको ध्यान होनी चाहिए इसमें भी गलती से सारे option AA हो गया है तो इसका अंसर होगा पंजाब जम्मु एंड कास्मीर राजस्थान तथा गुजरात जो की second है तो अगर हम आपको यहाँ पर बताएं कि पाकिस्तान के साथ भारत कितना किलोमेटर सीमा साजा करता है तो पाकिस्तान के साथ भारत 3330 किलोमेटर सीमा साजा करता है पर फोडोसी राज्यों की बात करें तो हमने बताया है भारत के साथ अफगानिस्तान सबसे कम बाडर साज साजा करता है फिर नेपाल है जो की 1751 किलोमेटर साजा करता है यह जितने भी डेटा हम आपको बता रहे हैं यह ग्रीह मंत्राले की वार्षिक रिपोर्ट 2013-111 के अनुसार है पाकिस्तान के सीमा को असपर्ष करने वाले राज्ये हैं जम्मू और कास्मीर, पंजाब, राजस्थान वगुजरात, अफगानिस्तान के साथ सबसे कम साजा करता है और वह सिर्फ और सिर्फ जम्मू और कास्मीर है जो की 106 किलोमेटर है चीन के साथ सपर्ष करने वाले राज्ये हैं, मिजोरम, तरिपूरा, असम, मिघाले और पहस्चे मंगल, नेपाल के साथ जो सपर्ष करते हैं वहाँ उतराखंड, उतरपर्देश, बिहार, पहस्चे मंगल और थिक्किम, अब मैप अगर देख लें तो आपको सारी चीजे अच्छे से याद हो जाएंगे यह मैप है अगर आप चाहें तो वीडियो पाउस करके यहाँ पर देख सकते हैं कि बागी सारी चीज़े क्या है कैसे हैं आप प्लेज इसको ध्यान रखें बहुत इंपोर्टेंट है ये अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लगा तो प्लीज कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं ताकि हमें एप्रिशेशन मिले और हम आगे भी ऐसे वीडियो बनाएं अगर आप नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू सो मच जैहिंद नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल जेनरल स्टडिज बैस पे इस वीडियो में हम लोग भारत में यूरोपियन का आगमन से सम्मंधित प्रशनों को हल करेंगे और मुझे बिस्वास है कि अगर आप अंतिम तक इस वीडियो को देखते हैं तो यूरोपियन से सम्मंधित किसी भी सवाल का आप उत्तर देने में सक्षम हो जाएंगे अगर आप नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आईए सुरू करते हैं भारत में यूरोपियन का आगमन से समंधित प्रशन फर्स्ट क्वेशन इस यूरोपियन कंपनियों के आगमन के संदर्व में निमलिकित कतनों पर विचार करें फर्स्ट स्टेट्मेंट इस वासको डिगामा भारत के पश्चमित तट पर इस्तित कालिकट बंदर का पहुंचा सेकंड स्टेट्मेंट इस पुर्तकाली ब्यापारियों ने भारत में कालिकट, गोवा, दमन, दिव जथा हुगली में अपनी लाट कोठियां स्थापित की पांडी चरी पर कबजा करने वाली पहली और आकरी शक्ती पुर्तकाली थे इसमें फर्स्ट और शेकंड स्टेट्मेंट सही है, थर्ड स्टेट्मेंट सही इसलिए नहीं है क्योंकि पांडी चरी पर कबजा पहली और आकरी सिर्फ पुर्तकाली ने ही नहीं की बल्कि उनके बाद डच, अंग्रेज और फ्रांसीशियों ने भी उस पर कबजा किया इसका अंसर है A, 1 and 2 क्योंकि पांडी चरी पर सहर्व पर्थम पुर्तकाली ने अपना ओपनिवेस इस्थापित किया था लेकिन उसके बाद यह डचों के नियंत्रन में आ गया था और उसके बाद अंग्रेज और फ्रांसीशियों से भी इस पर आधिपत इस्थापित किये थे अंग्रेजियों ने भी पांडी चरी पर 1793 में कबजा किया और 1814 इस्थी में जो पेरिस की संधी हुई उसके ताहत इसे फ्रांस को सौब दिया था इसकेंड क्वेस्चन इस एक तरफ है समुद्री यात्री दूसरे तरफ है वो किस देश से आये इसका मिलान करना है तो आप वीडियो को पाउस करके आप इसका मिलान करें और प्लीज इसे जरूर से जरूर अटेम्ट करें ताकि अटेम्ट के बाद आप यह जान सके कि आपकी आपका नॉलेज इसमें कितना है और कितना आपको इसमें इंप्रूफ करना है तस्मान उसके बाद है Captain Cook उसके बाद है Columbus और D में है Vasco Di Gama हम इसका अंसर देखते हैं तस्मान जो थे वो Holland के थे Captain Cook जो थे यह Britain के थे Columbus जो थे वो Spain जो थे और Vasco Di Gama जो थे वो पूर्टगाल से थे So the answer is A Vasco Di Gama जो की पूर्टगाली यातरी थे उन्होंने भारत की खोश की थी Australia के खोश Britain के Captain Cook ने की थी Holland के तस्मान ने तस्मानिया और New Zealand की खोश की थी और अमेरिका की खोश की खोश की थी Third question is पूर्टगालियों ने भारत में पर्थम दुर्ग का निर्मान की सिस्थान पर किया So the answer is B. Cochin और इन्होंने 1503 इस्वी में इसका निर्मान किया पर्थम दुर्ग का और उसके निर्मान करता थे Alphansho de Albuquerque इनके दोरा निर्मान किया किया था Fourth question is Hawkins के संदर्व में निम्लिकित कत्नों पर विचार के जया 1608 इस्वी में Captain Hawkins अकबर के नाम James प्रथम का पत्र लेकर आया जिसका जहांगिर ने आगरा में स्वागत किया Second statement is जहांगिर ने Hawkins को खान की उपादे दी तथा चार्थो का मनसब भी दिया Third is Hawkins ने सूरत में ब्यापारिक कोठी अस्तापित करने की अनुवति मांगी So the answer is D ये सारे statement सही है 31 December 1608 इस्वी को Elizabeth प्रथम ने East India Company को 15 वर्ष के कादिकार वाला ब्यापारिक पत्र दिया था जिसे James प्रथम ने फिर अनिश्यत काल के लिए बढ़ा दिया था 1608 इस्वी में Hawkins जहांगीर से मिला था और फार्षी भासा में बात की जिसे प्रभावित होकर जहांगीर ने उसे खान की उपादी दी थी 1615 सुलाइस्वी के मध्य टॉमस रो जहांगीर के दिर्वार में James प्रथम का दूट बन कर रहा Fifth question is 1632 में एंग्डेजों को शुनहरा फर्मान प्राप्त हुआ था इसके बाद कंपनी को अधिकार मिल गया था कि 500 पैगोडा वार्षिक करके बदले वागोलकुंडा के सभी बंदरगाउं से सोधंतरता पुरवग ब्यापार कर सकते थे स्थापक से संबंदित या वास्ताविक संस्थापक से संबंदित या प्रश्न है कलकत्ता का संस्थापक जॉब चारना था सही है बंबई का संस्थापक जिराल्ड एंग्यार था यह भी सही है 3rd है मदरास की स्थापना फ्रैंको माटिन ने कि थी यह गलत है 4th इस पॉंडिचेरी का पर्थम गवर्नर फ्रांसिस डे था यह भी गलत है मदरास की स्थापना मिली फ्रांसिस डे ने की थी और अता है इसका अंसर ए होगा कलकत्ता का संस्थापक जॉब चॉर्णाक था फ़र सही है भंबई का संस्थापक जिरॉल्ड अंगियार था यह भी सही है मदरास का संस्थापक फ्रांसिस डे था जबकि फ्रेंको माटिल पांडिचेरी का प्रथम फ् फो गलत हैं सेवन्थ मैच करना है राज्य और उसके संस्थापक अवद के संस्थापक हैं सदाकत खाँ मुर्हान मुल्क हैदराबाद के संस्थापक है आपके चिनकलिस खाँ बंगाल के संस्थापक है मुर्शित कुली खाँ और करनाटक के संस्थापक है सादुतुला खाँ So the answer is B अवद के संस्थापक सदाकत खाँ है हैदराबाद के चिनकलिस खाँ है रुहेल खंड के वीर दाओ देवं अली मुहमद खा हैं बंगस राज के मुहमद खा बंगस हैं बंगाल के मुर्शित कुली खा हैं और करनाटक के सादुतुल्ला खा हैं एट्थ क्वेशन इस फारुक्षेर दोवारा 1777 इस फिम में जारी फर्मान के संदर्व में निम्नलखित कत्मों में से कौन सा असत्य है फर्स्ट आप्शन इस कंपनी को बंगाल कर दिवान के अनुमती से कलकत्ता के पास 38 गाओं को खरीदने की अनुमती मिल गई यह सही है यह सही नहीं है सुदा अंसर इस डी नाइन्थ क्वेशन इस भारत में डेविस कंपनी के आगमन के संदर्व में निम्नलखित कत्मों पर विचार किजे फर्स्ट इच 1616 में डेनीस कंपनी का आगमन हुआ सेकेंड है 1620 में डेनिस कंपनी ने त्रावन को रहने के तमिल आड़ो में ब्यापारिक केंद्र खोला थर्ट इस डेनिस कंपनी ने सेरामपुरी ने बंगाल में अपना मुख्याले बनाया तो ये सारे स्टेटमेंट सही है और अगर कंपनी के आगमन की बात कीज़ा तो सबसे पहले पूर्टगाली आये थे पूर्टगालियों का आगमन 1464 में हुआ था उसके बाद अंग्रेज्यों काअगमन 1660 में हुआ था डेक 1602 में आये थे, डेनिस 1616 में आये थे, फ्रांसेशी 1664 और स्वीडिस 1731 स्वीव में आये थे तेन्थ क्वेशन इस, फ्रेंच इस्ट इंडिया कंपनी के विशाय में निमलिकित कत्नों पर बज़ार किजिए फर्स्ट इस, कोलबट की अगवाई में दे इंडिस ओरियंटल नाम की फ्रेंच इस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था सेकेंड इस, पॉंडिचेरी में पोर्ट लुइस के स्थपना हुई, यह भी सही है, फर्स्ट इस, यूरूपया में आस्ट्रिया के उतरा धिकार युद्ध है, निके सब्त वर्ष युद्ध के बाद, भारत में फ्रांसेसी अंग्रेज युद्ध की शुरुआत हुई, य इस में अंग्रेजों की जीत वी, सुदांसर इस, डी, अलार कोरेक्ट, तो थैंक्यू सो मच फ्रेंड्स, थैंक्स पर वाचिंग, अगर आप नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जय हंद,